भीड भाड से अलग होकर जब भी कोई इनसान अपने साथ अकेले में समय बिताता है, तब उसके दिमाग में नाना प्रकार की चिंताएं जन्म लेने लगती हैं। मनुष्य की प्रवृत्ती ही ऐसी है कि वह ज्यादा तर समय नकारात्मक ही सोचता है। अपने लक्ष को कैसे प्राप्त किया जाए। यह सोचने की जगह वह यह सोचता है कि अगर लक्ष पूरा नहीं हुआ तो मैं क्या करूंगा। और इस प्रकार की नकारात्मक विचारधारा के कारण वह जीवन परियंत डर डर कर जीता रहता है। अगर पूरी बुद्धिमानी और सजकता के साथ इस डर को समझाना जाए तो यही डर इनसान के पतन का कारण बनता है। ऐसा मनुष्य जो खुद पर संशय करता है, खुद पर संदेह करता है, भला कैसे सफल हो सकता है। लेकिन बुद्धिमानी से अगर इस डर का से चुपा हुआ है यह कहकर सन्यासी चुप हो गया और चुपचाप अपने कदमों पर ध्यान लगाते हुए जंगली घास पर से आगे बढ़ने लगा संध्या का समय था सन्यासी और एक लकड़हारा जंगल में से होकर गाव की तरफ निकल रहे थे सन्यासी के यह शब्द लक अत्मन आप यह क्या कह रहे हैं कि डर में ताकत होती है डर तो आदमी को कमजोर बनाता है उसे तो अपना डर दूर करना चाहिए लकड़हारा अपनी बात पूरी कर पाता उससे पहले ही उसे एक शेर की दहार सुनाई दी शेर की गरजन सुनकर लकड़हारे का रोम रोम उसके कान खड़े हो गए, जंगल से आती एक एक आहट उसे साफ सुनाई दे रही थी। जंगल से आ रही छोटी से छोटी आहट पर भी तुम्हारा ध्यान लगा हुआ था, इस प्रकार अपने मन के डर के कारण तुम होश में आ पाए, तुम पूरा ध्यान लगा पाए, इस से पहले जब तक तक तुम्हें शेर की दहाड सुनाई नहीं दी थी, तब तक तुम अप अपने शरीर की वह क्षमता देखने को मिलती, जो आज तक जीवन में तुमने खुद भी महसूस नहीं की होगी, जब कोई कुट्ता तुम्हारे पीछे दोड़ता है, उस समय तुम्हारी जो रफ्तार होती है, वह तुम्हारी आम जिंदगी से कहीं ज्यादा होती है, साधा जावनी परिस्थिती में हमारा मस्तिष्क और हमारा शरीर अपनी उच्चतम श्रेणी में काम करता है, जो काम तुम आम जिंदगी में नहीं कर पाते, वह तुम्हें डरा कर कराया जा सकता है, जहां पर भी तुम्हें डर का एहसास होता है, वहीं पर तुम्हारी इंद्रिय पूर्ण रूप से सक्रिय हो जाती हैं। सिर्फ एक बार याद किया हुआ, तुम्हें परीक्षा के समय याद रह जाता है। पूर्ण नहीं होता, उसी प्रकार डर के बिना ताकत का भी कोई महत्व नहीं है। लकड़हारा सन्यासी के ग्यान से बहुत प्रभावित हुआ। उनके चरणों में नतमस्तक हो गया। और उनसे पूछा कि महत्मन, अंधेरे को तो दिया जला कर रोशनी से भरा जा सकता है, लेकिन अपने डर को ताकत में कैसे बदलें, इसके लिए कोई उपाय बताएं। इस पर सन्यासी ने कहा कि डर दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला मानसिक डर और दूसरा शारीरिक डर। सन्यासी ने लकट्डे धारे को समझाते हुए कहना शुरू किया कि मान लो, तुम्हें जंगल से होकर गुजरना है, और अचानक तुम पाते हो कि तुम्हारे मन में शेर का खयाल आ गया। अभी तक प्रत्यक्ष रूप में शेर तुम्हारे सामने नहीं आया है, ना उसकी दहार सुनाई दी है। मतलब दूर दूर तक कोई अंदेशा नहीं है कि जंगल में शेर मौजूद है। लेकिन शेर का खयाल आने से तुम्हारे मन में एक डर पनब गया। अब तुम्हारा उठने वाला एक एक कदम उसी डर से अभिभूत होगा। हर समय तुम्हारे मन में यही खयाल चलेगा कि कहीं शेर ना आ जाए। यह शेर वरतमान में तुम्हारे सामने नहीं है। यह तुम्हारी भविष्य की कलपना है। इसी प्रकार जो मनुष्य अतीत और भविष्य की चिंताओं में डूबा रहता है, वह मानसिक डर का शिकार होता चला जाता है। इसी विडंबना के कारण वह अपने जीवन में जितने भी निर्णय लेता है, वह सारे मानसिक डर से ग्रसित होते हैं। इसी लिए ज्यादा तर मनुष्य पूर्ण रूप से अपने निर्णय पर भरोसा नहीं कर पाते हैं। और यही निर्णय या फिर फैसले जो आधे मन से लिए जाते हैं, मनुष्य के कार्य को पूरा नहीं होने देते। लेकिन यह भी सत्य है कि मानसिक डर के कारण ही इनसान अपनी तैयारी पूरी करता है। अगर तुम्हारे मन में शेर का ख्याल नहीं आएगा, तो तुम शेर से सुरक्षा के लिए कोई भी कदम नहीं उठाओगे। लेकिन अगर तुम्हें शेर का ख्याल आ गया, तो तुम उ पावजूद आप मानसिक डर जेल रहे होते हो। उदाहरन के लिए कुछ मनुष्य हमेशा यह सोचते रहते हैं कि उन्हें कोई बीमारी न हो जाए, कहीं उनके साथ कोई धोखा न कर दे, लेकिन इन सब घटनाओं पर उनका कोई जोर नहीं होता है, जो उनके हाथ में नहीं होता है, अगर दुरघटना होनी होगी तो होगी ही, अगर बीमारी होनी होगी तो होगी ही, अच्छा खान पान और अच्छी दिन चर्या का पालन करने के बाद भी, अगर कोई मनुष्य बीमार हो जाता है, तो यह उसके नियंतरन के परे की बात है, अपनी तरफ से उसने प बतन का कारण बनता है। और यही मानसिक डर अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए, तो मनुष्य समझदार और अनुभवी कहलाएगा। जो इनसान यह सोचता है कि कांटे सिर्फ दर्द देने के लिए ही बने हैं, वह यह भूल जाता है कि कांटे ही फूलों की रक्षा करत सी प्रकार एक ज्यानी मनुष्य किसी भी चीज का उपयोग अपने सकारात्मक तरीके से कर सकता है। लेकिन एक अज्यानी मनुष्य अपनी अज्यानता वश उन चीजों को भी छोड़ देता है, जो उसके लिए उपयोगी होती है। विवेक शील मनुष्य फेंके गए पत् अगर हम अपने जीवन में अपने विचारों का निरीक्षन करेंगे, तो हम पाएंगे कि ज्यादातर विचार हमारे कालपनिक होते हैं, और इसलिए जो डर उन विचारों के कारण पनपता है, वह भी कालपनिक होता है। यह समझना चाहिए कि मन में उठ रहे तमाम विचारों में से काम के विचार कौन से हैं और बेकार के विचार कौन से हैं। जो निरर्थक विचार हों, उन्हें दूर करते जाओ, और जो सार्थक विचार हों, उनको गहराई से सोचना शुरू करो। तब ही तुम्हारी समस्या है कि पूर्ण सुरक्षा के साथ तुम जंगल में जा रहे हो यदि जंगल में जाना बहुत आवश्यक है तो तुम शेर के डर से अपने घर पर नहीं बैठ सकते हो इसी प्रकार मनुष्य के जीवन में बहुत सारे डर होते हैं जैसे कि परीक्षा का डर लक्ष न पाने का डर जूट बोलने का डर सच के पता लग जाने का डर अपनों को खो देने का डर दुरगटना हो जाने का डर लेकिन जैसे जैसे समय के साथ इन डरों का सामना किया जाता है वैसे वैसे ये डर जीवन से दूर होते चले जाते हैं अगर तुम इनसे बचने का प्रयास करते हो तो यह जीवन भर तुम्हें सताते रहेंगे यह तभी दूर हो सकते हैं जब तुम इनका सामना करो कुछ लोगों को तो दूसरों के सामने खुलकर बात करने में भी डर लगता है ऐसे लोगों को अंजान लोगों से बात करनी चाहिए जितना ही वह लोगों से बात करेंगे उतना ही उनके मन का डर दूर होता जाएगा मानसिक डर को ताकत में बदलने का तीसरा उपाय है अपने डर को स्वीकार करना बहुत से लोग अपने जीवन में अपने डर को स्वीकार ही नहीं कर पाते अगर आप उनसे पूछेंगे कि उन्हें किस चीज से डर लगता है तो वह साफ इंकार कर देंगे कि उन्हें किसी चीज से कोई डर नहीं लगता लेकिन दूसरों की नजरों में उंचा उठने के लिए यह जूठ उन्हें बहुत महंगा पड़ता है अगर वह अपने डर को स्वीकार करना नहीं सीखेंगे तो जीवन परियंत उस डर से मुक्त नहीं हो पाएंगे इसलिए समझदारी इसी में है कि अपने डर को स्वीकार कर लिया जाए अगर आपको किसी चीज से डर लगता है तो किसी से शर्माने की या जिजखने की जरूरत नहीं है हर मनुष्य को, हर इंसान को किसी ना किसी चीज से डर लगता ही है और आप पाएंगे कि जैसे ही आप अपने डर को स्वीकार करते हैं, वैसे ही आपका डर खत्म होना शुरू हो जाता है और जितना ही आप अपने डर को छुपाने की कोशिश करेंगे, आपका डर उतना ही मजबूत होता चला जाता है ये सारे तरीके तुम्हारे मानसिक डर को तो दूर कर सकते हैं लेकिन शारीरिक डर को दूर करने के लिए तुम्हें दूसरे तरीके अपनाने होंगे सबसे पहले यह समझो कि शारीरिक डर कौन सा होता है मान लो तुम किसी जंगल से गुजर रहे हो और अचानक तुम्हारे सामने शेर आ जाता है तुमने पहले नहीं सोचा था कि शेर तुम्हारे सामने आ सकता है लेकिन जब वह तुम्हारे सामने आता है तो तुम्हारी सारी शारीरिक गतिविधियां शिथिल हो जाती है तुम्हारी सांसे अटक जाती हैं, मस्तिश्क काम करना बंद कर देता है और तुम्हारा दिल तेजी के साथ धड़कने लगता है इसलिए जब बिन सोची बात हमारे साथ घटित होती है तो हमारा शरीर उस डर को महसूस कर पाता है और वही शारीरिक डर कहलाता है ऐसे समय में शारीरिक डर को दूर करने के कुछ उपाए हैं, कुछ तरीके हैं, सबसे पहला उपाए तो यही है कि अपने उपर संयम रखें जब किसी मनुष्य के साथ बिना सोचे बात घटती है तो सबसे पहले उसका संयम तूट जाता है और संयम तूटने के साथ उसका मस्तिश्क काम करना बंद कर देता है और इसी वजह से सोचने और समझने की प्रक्रिया भी रुख जाती है क्योंकि हमारा शरीर उसी प्रकार कार्य करेगा जिस प्रकार हमारा मस्तिष्क उसे निर्देश देगा अगर मस्तिष्क की सोचने समझने की शक्ति खत्म हो गई तो हमारा शरीर भी शिथिल हो जाता है इसलिए अगर कठिन समय में मनुष्य अपने उपर संयम रखता है तो उसका मस्तिश्क सही तरीके से काम करता है और वह सही निर्णे लेकर उस परिस्थिती से तत्काल बाहर आ सकता है यहां पर दूसरा उपाय समझने का यह है कि जीवन में कुछ भी घटित हो सकता है जीवन बड़ा चमतकारिक होता है वह हमारी सोच के अनुरूप नहीं चलता बलकि उसमें कुछ भी हो सकता है और यही जीवन की खूबसूरती होती है अगर आपको आज ही पता चल जाए कि आने वाले दस साल तक आप क्या कर पाएंगे तो आपकी जीवन में से रूची खत्म हो जाएगी लेकिन अगर जीवन एक रहस्यमई किताब की तरह बना रहेगा तो आप अपने जीवन से कभी नहीं ठकेंगे आपका जीवन आपको आश्चर्य चकित करता रहेगा इसलिए यह समझो कि जीवन में कुछ भी घटित हो सकता है तुम्हारी सोच से परे भी घटित हो सकता है इसलिए कुछ अनुमान मत लगा लेना किसी सोच को लेकर सन्यासी ने अपनी बात खत्म करते हुए कहा कि इन तरीकों से तुम अपने मानसिक और शारीरिक डर को दूर कर सकते हो और आनंद से भरा हुआ जीवन जी सकते हो तो दोस्तों कैसी लगी ये कहानी आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो